Very good evening student. बेटा क्लास स्टार्ट करेंगे। देखिए आज की स्टैटिक जी की क्लास होगी और भारत के प्रमुख वाद्य यंत्र और उनके वादक यानी कि म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट और उनके बजाने वाले जो भी आदमी होंगे वो सारी चीजें आज इस क्लास में कंप्लीट हम करेंगे। साथ में हम डांस भी करेंगे, क्लासिकल डांस और उन डांस को करने वाले वो व्यक्ति, ठीक है। तो ये हमारी क्लास होंगी बेटा। आज की क्लास में दो चैप्टर कंप्लीट होंगे। जैसा कि एक तो आपके सामने यहाँ पर दिख ही रहा है भारत के प्रमुख वाद्य यंत्र और उनके वादक, जैसे सितार वादक कौन है, है ना, संतूर वादक कौन है, तबला वादक कौन है, इस तरह के क्वेश्चन जो कि आपके पेपर में हमेशा हर बार होते हैं, ठीक है। और दूसरी जो इसी क्लास में दूसरे क्वेश्चन कैसे होंगे, जैसे भरतनाट्यम के कलाकार कौन है, कथकली के कलाकार कौन है, कथक कहां पर होता है उसके कलाकार कौन है, मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य कहां पर होता है और उसके कलाकार कौन है। इस टाइप के क्वेश्चन आज की क्लास में हम कंप्लीट करेंगे। आप देखोगे कि पिछले पांच से दस साल के क्वेश्चन पेपर, किसी भी टाइप का क्वेश्चन पेपर आप देखोगे कि उस पेपर में इस तरह के क्वेश्चन आए हुए हैं। इसलिए ये टॉपिक करना बहुत जरूरी है। है तो दस पंद्रह मिनट की क्लास, लेकिन काफी इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए, देखो जैसे कि सितार वादक है, सितार होता है ना, सितार बजाते हैं, तो सितार वादक कौन है? देखो यहां पर काफी सारे नाम लिखे हैं, इनमें से मैं आपको तीन या चार बताऊंगा, सारे बेशक मत करना, ठीक है। सारे कर लेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन मैं आपको वेरी इंपॉर्टेंट जो होंगे वो मैं आपको बता के दूंगा इसमें। सुनिए, जैसे कि आपको यहां सितार दिख रहा है, तो सितार वादक कौन है बेटा? पंडित रविशंकर। ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है और बहुत बड़ा नाम है सितार वादक में बेटा, इसको वेरी इंपॉर्टेंट लगा के याद करना, ठीक है। पंडित रविशंकर बहुत बड़े सितार वादक हैं और ये अवार्ड विनर हैं, सितार वादक में अवार्ड विनर हैं पंडित रविशंकर, इसलिए ये नाम आपको जरूर याद होना चाहिए, ओके। निखिल बनर्जी, विलायत खान, एक ये विलायत खान जरूर याद हो आपको, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट मैंने लगा दिया है विलायत खान को, ठीक है। बंदे हसन, शाहिद परवेज, उमा शंकर मिश्र आपको जरूर याद हो, उमा शंकर मिश्र आपको जरूर याद हो। ये तीसरा इंपॉर्टेंट मैंने आपको लगा दिया है इधर, ठीक है। तो बेटा आपको सुन लीजिए, पढ़ना है सब कुछ, लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट करके इन तीन को आप पढ़िए। पंडित रविशंकर, निखिल बनर्जी, विलायत खान, बंदे हसन, शाहिद परवेज, उमा शंकर मिश्र और बुद्धादित्य मुखर्जी। तो बेटा इनमें से आपको याद करना है किस किस को, पंडित रविशंकर, विलायत खान और उमा शंकर मिश्र, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि दूसरे नहीं आ सकते, आ सकते हैं, लेकिन इनके चांसेस ज्यादा हैं। एक बच्चे ने मुझसे पूछा कि सर जो आप करा रहे हो सिर्फ वही कर लें, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा क्या जी जीके में, जीएस में? तो मैं हमेशा आपको बोलता हूं बेटा, जीके या जीएस इतना बड़ा एक सब्जेक्ट है अपने आप में कि कहीं से कुछ भी आ सकता है। कोई भी जीएस का टीचर ये नहीं कह सकता कि मैंने जो करा दिया सिर्फ उतना ही पढ़ लीजिए, उसके अंदर से ही आएगा सब कुछ, उससे बाहर से नहीं आएगा। आ सकता है बेटा, ठीक है, इसमें बिल्कुल भी कोई दो राय नहीं है, बाहर से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, लाखों करोड़ों क्वेश्चन बन सकते हैं बेटा जीके में, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ना तो कोई ऐसी बुक बनी आज तक और ना ही कोई ऐसा टीचर जो ये बता दे कि जो मैं करा रहा हूं वही आएगा बस, ऐसा कुछ भी नहीं होता। देखो कोई भी टीचर कराता है या कोई भी बुक ऐसी होती है तो वो अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं, ठीक है। कोई भी टीचर हुआ, कोई भी बुक्स हो गई, तो वो सब अपने आप को ये जो बुक लिखने वाला है वो ऐसे क्वेश्चन उसके अंदर डालता है ताकि वो बच्चा याद करे तो उसका बहुत अच्छे उसके मार्क्स आ जाएं। या फिर कोई टीचर है तो उसमें इस तरह की चीजें वो डालता है ताकि बच्चे के 80 से 90% नंबर उसमें आ सकें, ठीक है। और कई बार उससे कम भी रह जाते हैं, कई बार ज्यादा भी आ जाते हैं। तो जीके का कोई दायरा तो है नहीं, इसलिए जो मैं आपको बता रहा हूं ये सब आपने याद कर लिया तो बेस्ट है, नहीं तो जो मैं इंपॉर्टेंट आपको बता रहा हूं वो जरूर याद कर लें। ओके, देखिए तबला वादक, यहां पर तबला वादक देखिए बेटा जाकिर हुसैन, ये तबला वादक में जाकिर हुसैन आपको जरूर याद हो बेटा, है ना। देखो ये कई बार एड में आते हैं जाकिर हुसैन तबला वादक, ताबल तबला बजाते हुए दिखते ना, वाह ताज बोलते ना, वाह ताज, ताजमहल चाय का जो एड आता है वहां पर तबला वादक जाकिर हुसैन का एड आता है बेटा। तो ये बहुत बड़े तबला वादक है जाकिर हुसैन, आपको जरूर याद हो, ठीक है। लतीफ खान, ठीक है। अल्लाह रखा खान, दूसरा इंपॉर्टेंट आपका नाम हो गया अल्लाह रखा खान, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये नाम, ठीक है। तीसरा यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट नाम हो गया गुदई महाराज। गुदई महाराज का एक क्वेश्चन पूछा गया था एसएससी में, पूछा गया था कि कौन सी चीज बजाते हैं, कौन से वादक हैं, कौन सा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट ये यूज करते हैं, कौन सा बजाते हैं, तो गुदई महाराज बेटा तबला बजाते हैं, ठीक है। ये ये क्वेश्चन आ चुका है। किशन महाराज, फैयाज खान, सुखविंदर सिंह, तो बेटा यहां पर इतने सारे नाम हैं, लेकिन मैं यहां पर आपको तीन नाम के लिए एडवाइस करूंगा कि ये चीजें जरूर आप याद करो। ये तीन नाम, जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खान और गुदई महाराज, ठीक है। उसके बाद बांसुरी वादक में देखिए बेटा, बांसुरी वादक में आपको याद होना चाहिए पन्ना लाल घोष, बहुत इंपॉर्टेंट है पन्ना लाल घोष। और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है हरि प्रसाद चौरसिया, हरि प्रसाद चौरसिया बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। हरि प्रसाद चौरसिया सबसे ज्यादा वाद्य यंत्र में पूछा जाने वाला बांसुरी का अगर क्वेश्चन आया है तो हरि प्रसाद चौरसिया के लिए जरूर पूछा गया है। कई सारे ऐड भी इन्होंने किए हैं, हरि प्रसाद चौरसिया कई सारे ऐड में भी आते हैं, है ना। तो हरि प्रसाद चौरसिया आपको जरूर याद हो बेटा, ठीक है। वी कुंजवणी, वी कुंजमणि इंपोर्टेंट है। एन नीला, राजेंद्र प्रसन्ना, राजेंद्र कुलकर्णी, तो ये राजेंद्र प्रसन्ना भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। यहां पर मैं तीन बता रहा हूं, पन्ना लाल घोष, हरि प्रसाद चौरसिया और राजेंद्र प्रसन्ना, ये तीन आपको जरूर याद हों, ओके, बांसुरी वादक के अंदर। चलो नेक्स्ट देखते हैं, सरोद वादक, जो सरोद बजाते हैं, सरोद एक इंस्ट्रूमेंट होता है ऐसा ही, और ये उस्ताद जो अमजद अली खान है, ये इसमें बहुत बड़े ना, बहुत बड़ा नाम है इसमें, ठीक है। सरोद वादक में, सरोद वादक में अमजद अली खान, अमजद अली खान आपको जरूर याद हो। अली अकबर खान है इसमें, अलाउद्दीन खान है, हफीज खान है, विश्वजीत राय चौधरी हैं, जरीन दारूवाला हैं, मुकेश शर्मा हैं। तो यहां पर मैं आपको बताऊं, अमजद अली खान आपको जरूर याद हो, अली अकबर खान आपको जरूर याद हो, ठीक है। और यहां पर जरीन दारूवाला आपको जरूर याद हो, जरीन दारूवाला आपको इसमें जरूर याद हो। तो मैं तीन इसमें भी बताए हैं आपको, ओके। अमजद अली खान, अली अकबर खान, अलाउद्दीन खान, हाफिज खान, विश्वजीत राय चौधरी, जरीन दारूवाला और मुकेश शर्मा। यहां आपको तीन मैंने बता दिया, अमजद अली खान, अली अकबर खान और जली जरीन जरीन दारूवाला, ये आपको जरूर याद हो बेटा। आगे बढ़ते हैं, शहनाई वादक, है ना। शहनाई में तो बिस्मिल्लाह खान आपको जरूर मिलेगा बेटा। शहनाई वादक में देखिए ये रहा बिस्मिल्लाह खान, बिस्मिल्लाह खान, इनकी मृत्यु हो चुकी है शायद, अभी मैंने आपको पढ़ाया था करंट में। बिस्मिल्लाह खान बहुत बड़े शहनाई वादक हैं, ओके। दयाशंकर जगन्नाथ, दयाशंकर जगन्नाथ, अली अहमद हुसैन, अली अहमद हुसैन, इसमें तो तीन ही हैं, तीनों को याद कर लेना, ओके। शहनाई वादक में सबसे बड़ा नाम है बिस्मिल्लाह खान का, ठीक है। दयाशंकर जगन्नाथ और अली अहमद हुसैन खान, ये आपको जरूर याद हो जाएं, ठीक है। उसके बाद वीणा वादक हम देखते हैं, वीणा वादक हम देखते हैं बेटा, S Balachandran very important, S Balachandran very important, Badruddin Dagar, Badruddin Dagar, कल्याण कृष्ण भागवतार, भागवतार, ठीक है, बी दोरोस्वामी आयगर, बी दोरोस्वामी आयगर। जहां तो यहां पर आपको याद करना है एस बालचंद्रन और बदरुद्दीन डागर, ठीक है, बदरुद्दीन डागर आपको जरूर याद हो। देखो एस बालचंद्रन और बदरुद्दीन डागर ये तो दो हैं वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद ये कल्याण, कल्याण कृष्ण भागवतार, ये आप याद कर लेना तीसरा नाम। तो मैंने तीन इसमें भी आपको बता दिए हैं, ये चार है ना, तीन आपको इसमें याद करने हैं वीणा वादक में, है ना। वीणा वादनी कौन है, इसको मैं थोड़ा सा हिस्ट्री से रिलेट करता हूं बेटा। वीणा वादनी सरस्वती मां को बोलते हैं बेटा, वीणा वादनी बोलते हैं सरस्वती माता को। ऐसे क्वेश्चन भी कई बार आते हैं, सरस्वती हाथ में कौन से, सरस्वती माता हाथ में कौन सा वाद्य यंत्र ले होती हैं, वीणा। तो ये वीणा वादक, एक मैं इसको और भी हिस्ट्री से जोड़ता हूं बेटा, सुनिए। जो वीणा वादक हैं तो वीणा बजाते हुए भारतीय इतिहास के सिक्कों पर, इतिहास में जो हमारे हिस्ट्री में जो हमारे कॉइन्स मिले हैं उनमें कौन से राजा का ऐसा चित्र है जिसमें वह वीणा बजाते हुए उस सिक्के पर वो दिखाए गए हैं, तो इसका आंसर मुझे आप बता सकते हो बेटा। ऐसे राजा कौन जिसका उसके समय के सिक्कों पर वीणा बजाते हुए चित्र बना हुआ है, तो बेटा उस राजा का नाम है, उस राजा का नाम है बेटा यहां पर समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त को कविराज की उपाधि भी दी गई थी, समुद्रगुप्त को कविराज की उपाधि भी दी गई थी। सुनिए, समुद्रगुप्त के बारे में मैं कुछ चीजें आपको यहां पर बता दूं, सुनिए बेटा ध्यान से। समुद्रगुप्त के पिता मैं यहां पर जोड़ता हूं, सुनिए मैं थोड़ा सा गुप्त के बारे में ही आपको थोड़ा सा पढ़ा दूं। गुप्त वंश, गुप्ता डायनेस्टी, तो गुप्ता डायनेस्टी में बेटा फाउंडर हैं श्री गुप्त। कौन है बेटा? श्री गुप्त, श्री गुप्त। इसके बेटे हैं कौन? घटोत्कच, घटोत्कच। घटोत्कच के बेटे कौन है बेटा? चंद्रगुप्त फर्स्ट, चंद्रगुप्त फर्स्ट। यहां से स्टार्ट होता है मेन गुप्ता पीरियड स्टार्ट होता है चंद्रगुप्त फर्स्ट से, यहां से मेन स्टार्ट होता है। जो आई जो आपकी एनसीईआरटी की बुक्स हैं उसमें चंद्रगुप्त से ही फर्स्ट से दिखा रखा है। तो चंद्रगुप्त फर्स्ट के बेटे कौन है बेटा? चंद्रगुप्त फर्स्ट के बेटे हैं यहां पर समुद्रगुप्त। कौन है? समुद्रगुप्त। अब मैं आपको दो चार चीजें और बता दूं। देखो चंद्रगुप्त है ना यहां जो फर्स्ट है, ये गुप्ता डायनेस्टी में पहले महान शासक हैं। First main ruler in Gupta dynasty Chandragupta first. Chandragupta Maurya मत करना, चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य डायनेस्टी में होगा। ओके, यहां पर चंद्रगुप्त है, मौर्य नहीं लगा, इसलिए ये गुप्ता डायनेस्टी है। अगर जिसमें मौर्य लगा हो तो मौर्य डायनेस्टी होगी। मैं सीक्वेंस यहां पर आपको बता रहा हूं इनका, सुनिए।
देखिए बेटा, यहाँ पर मैं सीक्वेंस आपको बता रहा हूं। तो ये जो आप देख रहे हो जो समुद्रगुप्त है, ये किसके बेटे हैं? समुद्रगुप्त है चंद्रगुप्त फर्स्ट के बेटे, ठीक है। चंद्रगुप्त फर्स्ट के बाद है समुद्रगुप्त, और समुद्रगुप्त के बाद है बेटा चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड, ओके। और चंद्रगुप्त सेकंड के बाद कौन है बेटा? कुमार गुप्त, कुमार गुप्त। कुमार गुप्त के बाद कौन है? स्कंदगुप्त, स्कंद गुप्त। और स्कंद गुप्त के बाद आप कर सकते हो भानुगुप्त वगैरह, भानुगुप्त। सबसे बाद में अभी मैं यहां पर आपको बताऊं, गुप्ता डायनेस्टी में सबसे लास्ट में आते हैं विष्णुगुप्त। कौन आते हैं? विष्णुगुप्त, ठीक है। Vishnugupta is the last ruler of Gupta dynasty. अब मैं इनके थोड़े थोड़े यहां पर काम भी आपको बताऊंगा। देखो यहां पर वीणा की बात चली तो वीणा वादक तो कौन है? समुद्रगुप्त है बेटा, ध्यान से सुनना। समुद्रगुप्त एक ऐसे राजा थे जिसने दो बार अश्वमेध यज्ञ भी कराए और अपना फोटो, अपना चित्र वीणा बजाते हुए अपने समय के सिक्कों पर, कॉइन्स पर अपना फोटो भी बनवाया, चित्र बनवाया। इसलिए समुद्रगुप्त को कविराज की उपाधि भी दी जाती है। यही वो समुद्रगुप्त हैं बेटा जिनको भारत का नेपोलियन कहा गया है। भारत का नेपोलियन भी किसको कहा गया? समुद्रगुप्त को कहा गया। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन होता है? समुद्रगुप्त का दरबारी कवि होता है हरिसेन। कौन होता है? हरिसेन। प्रयागराज में जो प्रयाग प्रशस्ति जो लिखी है वो हरिसेन के द्वारा लिखी गई है। और समुद्रगुप्त का जो जो जज होता है, जो न्यायाधीश होता है, वो भी हरिसेन है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। उसको बोलते हैं महादंड नायक, यानी जज, न्यायाधीश कौन है? हरिसेन, ठीक है। तो वो यही समुद्रगुप्त है बेटा। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन इसलिए बोला है क्योंकि समुद्रगुप्त ने उत्तर भारत के नौ राजाओं को और दक्षिण भारत के बारह राजाओं को युद्ध में हराया। कभी कोई युद्ध नहीं हारे, इसलिए भारत का नेपोलियन ये कहे जाते हैं। जेम्स स्मिथ के द्वारा इनको भारत का नेपोलियन कहा गया है समुद्रगुप्त को, ओके। इन्हीं के बेटे हैं चंद्रगुप्त सेकंड। ये चंद्रगुप्त सेकंड वही हैं जिनके समय में पहले ये चंद्रगुप्त सेकंड जो आपको दिख रहा है ना यहां पर समुद्रगुप्त के नीचे ये जो दिख रहा है ये रहा है ना, तो चंद्रगुप्त सेकंड वो हैं जिनके समय में फर्स्ट चीनी पर्सन, फर्स्ट चीनी यात्री, पहला चीनी आदमी चंद्रगुप्त सेकंड के समय में ही आया था, जिसका नाम था फाहियान। और यही चंद्रगुप्त सेकंड है बेटा जिनको विक्रमादित्य की उपाधि दी गई थी। विक्रमादित्य की उपाधि चंद्रगुप्त सेकंड को दी गई थी। और इन्हीं के समय में थे कालिदास, आर्यभट्ट, वराह मिहिर, धनवंतरी और विष्णु शर्मा, इतने बड़े बड़े। और यही वो चंद्रगुप्त सेकंड है जिनके दरबार में नौ रत्न रहते थे। आप सबने सुना होगा अकबर के दरबार में नौ रत्न थे, लेकिन यहां एक और चीज सुन लीजिए, यही वो चंद्रगुप्त सेकंड है जिनके दरबार में अकबर से भी पहले नवरत्न यहाँ पर थे, चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में। ठीक है बेटा, ध्यान से सुन लिया। कुमार गुप्त, ये इसके जो बेटे हैं कुमार गुप्त, ये वो कुमार गुप्त हैं, ये वो कुमार गुप्त हैं जिसने भारत का सबसे बड़ा जो विश्वविद्यालय है नालंदा विश्वविद्यालय बनवाया था कुमार गुप्त ने, जो फिलहाल भारत के अंदर है ना। पहले तो जो तक्षशिला है वो भी भारत के अंदर ही आता था। विश्व की पहली यूनिवर्सिटी, फर्स्ट यूनिवर्सिटी थी तक्षशिला, जिसमें शिक्षक थे चाणक्य, है ना। लेकिन नालंदा विश्वविद्यालय आज तक्षशिला कहाँ है? तक्षशिला आज पाकिस्तान के अंदर है बेटा। फिलहाल जो नालंदा है वो नालंदा भारत के अंदर आज भी है, और नालंदा यूनिवर्सिटी को बनवाने वाले कौन थे? कुमार गुप्त। ठीक है, उसी नालंदा विश्वविद्यालय में आग लगवा दी थी किसने? बख्तियार खिलजी ने। ठीक है ना, उसी के अंदर हमारा बहुत सारा इतिहास जलकर नष्ट हो गया था। ओके, कुमार गुप्त के बाद आता है कौन? स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त वो आदमी है जिसने हुणों को यहाँ से मार पीट के भारत से बाहर भगा दिया था। हुण एक जनजाति है, एक लड़ाकू जनजाति जो कि एशिया साइड से आती है, और उसको मार पीट के भगाने वाले कौन थे? स्कंदगुप्त। इसके बाद इसके बेटे भानुगुप्त और लास्ट में है विष्णुगुप्त। लास्ट रूलर कौन है बेटा? विष्णुगुप्त। ठीक है ना, मैं चंद्रगुप्त फर्स्ट के यहाँ से बात करता हूँ बेटा। चंद्रगुप्त फर्स्ट से ही स्टार्ट कर रखा है हमारा गुप्त वंश एनसीईआरटी के अंदर। ठीक है, लेकिन आपसे पूछा जाए गुप्त वंश में फाउंडर कौन है तो आप क्या बताओगे? श्रीगुप्त, उसका बेटा घटोत्कच, उसका बेटा चंद्रगुप्त सेकंड, ये है मेन रूलर चंद्रगुप्त फर्स्ट, है ना। इनकी पत्नी का नाम था कुमार देवी, और गुप्ता कैलेंडर, गुप्ता संवत की शुरुआत 319 से 320 एडी में, 319 से 320 ईस्वी में गुप्ता संवत यानी गुप्ता कैलेंडर चंद्रगुप्त फर्स्ट ने ही बनवाया था। ठीक है, इनकी वाइफ का नाम कुमार देवी, और इन दिन इन दोनों का जो बेटा है वो है समुद्रगुप्त, है ना। समुद्रगुप्त का बेटा चंद्रगुप्त। इनके बारे में मैंने अब आपको बातें बता दी हैं। यही वही गुप्त है, ये वही गुप्त वंश है जिसने भारत में गुप्त काल को स्वर्ण काल कहा जाता है, जिसने भारत में सबसे ज्यादा सोने के सिक्के चलाए थे। और इनका जो कल्चर है, इनकी जो संस्कृति है, उसी के कारण गुप्त काल को भारत का स्वर्ण काल कहा गया है। भारत का गोल्डन पीरियड इसी गुप्त काल को कहा जाता है। बच्चे ध्यान से सुन लेना इन सभी पॉइंट्स को। ये इतिहास का मैंने पूरा एक चैप्टर आपको बता दिया है बहुत ही कम समय में। इन सभी पॉइंट्स को आपको नोट करते हुए चलना है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए, यह है संतूर। संतूर वादक कौन है? संतूर वादक है यहाँ पर भजन सोपोरी, भजन सोपोरी शिव कुमार शर्मा। तो बेटा यहाँ पर संतूर वादक में अगर आप एक ही करो तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। कौन? शिव कुमार शर्मा, अवार्ड विनर हैं शिव कुमार शर्मा, ये जरूर आपको याद हो, ठीक है। सारंगी में, सारंगी वादक कौन है? उस्ताद बिंदु खान, एक ही है, बिंदु, बिंदु से इसके नाम से याद कर सकते हो, बिंदु खान से, ठीक है ना, ठीक है। सारंगी वादक कौन? उस्ताद बिंदु खान। ओके, इस तरह से आप वाद्य यंत्र और उनके वादक याद कर सकते हो। दूसरा इसमें आपको क्या याद करना है, सुनिए। फिर आ जाते हैं भारत के प्रमुख शास्त्रीय नृत्य, क्लासिकल डांस और उनके जो कलाकार हैं वो, ठीक है, आर्टिस्ट, कलाकार यानी शास्त्रीय नृत्य, क्लासिकल डांस और उनको करने वाले उनके कलाकार, ठीक है। तो बेटा ये है भरतनाट्यम। सबसे पहले भरतनाट्यम से शुरू करते हैं। तो भरतनाट्यम करने वाले, तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि भरतनाट्यम होता किधर है। भरतनाट्यम बेटा, भरतनाट्यम कहां का डांस है? तो मैं इसके सामने लिख देता हूं, ये तमिलनाडु का है। कहां का डांस है? तमिलनाडु। तमिलनाडु का डांस है भरतनाट्यम, ठीक है। तो इसके कलाकार कौन है? यामिनी कृष्णामूर्ति, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, तो इसको वेरी इंपॉर्टेंट आप लगा सकते हो। सोनल मानसिंह इंपॉर्टेंट है भाई, सोनल मानसिंह भी आपको करना है। रुक्मणी देवी, टी बाल सरस्वती पद्मा सुब्रमण्यम, लीला सैमसन बहुत इंपॉर्टेंट आपको याद करना है। लीला सैमसन आप जरूर याद कर लेंगे। वैजयंती माला बाली, वैजयंती माला बाली ये भी आपको याद कर लेना है। यहां पर मैंने बेटा आपकी बार यहां चार इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। भरतनाट्यम को करने वाले कलाकार यामिनी कृष्णामूर्ति, सोनल मानसिंह, लीला सैमसन, वैजयंती माला, तो मैंने आपको चार इंपॉर्टेंट बताए। उनके साथ में रुक्मणी देवी, टी बाल सरस्वती और पद्मा सुब्रह्मण्यम, ये मैंने सारे टोटल आपको बता दिए। इनमें से चार इंपॉर्टेंट जो है वो आप याद कर लेना। भरतनाट्यम क्लासिकल डांस कहाँ का है? ये, ये तमिलनाडु का है। कहाँ का बेटा? तमिलनाडु का है। तमिलनाडु के अंदर मैं कुछ टेम्पल्स आपके यहाँ सामने यहाँ लिख दूं। तमिलनाडु के जो मंदिर हैं मैं वो एक बार यहां बता दूं आपको। तो पहला टेम्पल यहां पर करेंगे बृहदेश्वर। बृहदेश्वर बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा बृहदेश्वर। दूसरा मंदिर मैं आपको बताऊं मीनाक्षी, मीनाक्षी मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है, मदुरई का मीनाक्षी मंदिर, ठीक है। यहीं पर रामेश्वर मंदिर, रामेश्वर मंदिर, यहीं पर कैलाश मंदिर कांचीपुरम के अंदर, कांचीपुरम में कैलाश मंदिर, कैलाश मंदिर कांचीपुरम का। देखो बेटा कैलाश मंदिर भारत में दो हैं। एक कैलाश मंदिर महाराष्ट्र का है जो कि राष्ट्रकूट वंश के राजा कृष्ण फर्स्ट ने बनवाया था, जो कि एलोरा में है, एलोरा की गुफाओं में है, ठीक है।
एलोरा का कैलाश मंदिर किसने बनवाया? कृष्णा फ़र्स्ट ने, जो कि राष्ट्रकूट वंश के राजा हैं। एक कैलाश मंदिर यहाँ पर भी है तमिलनाडु में, जो कि कांचीपुरम में है। इसको बोलते हैं कांचीपुरम का कैलाश मंदिर। ये कांचीपुरम का कैलाश मंदिर बनाया बेटा पल्लव राजा नरसिंह वर्मन ने। पल्लव राजा नरसिंह वर्मन ने बनवाया कांचीपुरम का कैलाश मंदिर, ठीक है। यहीं पर रथ मंदिर भी है बेटा, है ना, यहाँ पर ही रथ मंदिर भी है, यहाँ पर ही रथ मंदिर भी है, है ना। ये इंपॉर्टेंट मंदिर यहाँ पर टेम्पल्स आप कर सकते हो तमिलनाडु के अंदर। ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, कुचिपुड़ी डांस पर आते हैं। तो ये कुचिपुड़ी डांस है, तो कुचिपुड़ी डांस कहाँ का है? कुचिपुड़ी डांस है बेटा कहाँ का? आंध्र प्रदेश का। इन सबको मैं मिटा रहा हूं, इन सबको साथ साथ आपको नोट करते हुए चलना है, ठीक है। तो कुचिपुड़ी मैंने आपको बताया कहाँ का है कुचिपुड़ी डांस। कुचिपुड़ी बेटा आंध्र प्रदेश का है। ओके, कुचिपुड़ी डांस कहाँ का, मैं इसके सामने लिख भी देता हूं। कुचिपुड़ी डांस है आंध्र प्रदेश का, एपी बोले तो आंध्र प्रदेश। ओके, आंध्र प्रदेश का ये डांस है। और कुचिपुड़ी को करने वाले जो कलाकार हैं वो है यामिनी कृष्णामूर्ति। देखो यामिनी कृष्णामूर्ति यहां भी इंपॉर्टेंट था भरतनाट्यम में, और कुचिपुड़ी में भी यामिनी कृष्णामूर्ति है। ओके, लक्ष्मी नारायण शास्त्री, ठीक है, राधा रेड्डी, और यहां पर वेरी इंपॉर्टेंट है स्वपन सुंदरी। स्वपन सुंदरी को वेरी इंपॉर्टेंट लगाना, क्वेश्चन आ चुका पेपर में। तो बेटा यहां पर तीन नाम ही हैं, ज्यादा नहीं है। इसमें से मैं आपको दो वेरी इंपॉर्टेंट बताऊं तो यामिनी कृष्णामूर्ति और स्वपन सुंदरी बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम ये दो आपको जरूर याद हो, ठीक है। तो कुचिपुड़ी कहां का? आंध्र प्रदेश का, और यामिनी कृष्णामूर्ति और स्वपन सुंदरी इसमें वेरी इंपॉर्टेंट है। साथ में लक्ष्मी नारायण शास्त्री और राधा रेड्डी भी आपको याद कर लेने हैं। ओके, तो ये कहां का है? आंध्र प्रदेश का। आंध्र प्रदेश के अंदर बेटा जो भाषा बोली जाती है वो भाषा बोली जाती है तेलुगु। कौन सी भाषा बोली जाती है? तेलुगु यहां की भाषा है। यहां पर बहुत ही मेन मंदिर है तिरुपति बालाजी मंदिर। तिरुपति बालाजी मंदिर भारत का बहुत ही फेमस मंदिर है तिरुपति बालाजी मंदिर। देखो बालाजी नाम आते ही हमारे मन में क्या आता है कि हनुमान जी का मंदिर है, क्योंकि हम नॉर्थ इंडियन हैं तो उत्तर भारत में बालाजी हम बोलते हैं हनुमान जी को, लेकिन बेटा आंध्र प्रदेश में तिरुपति बालाजी मंदिर ये विष्णु भगवान का मंदिर है, हनुमान जी का नहीं है, याद रखना ये बात। ओके, आंध्र प्रदेश की बात चली तो बेटा आंध्र प्रदेश के बारे में मैं स्टैटिक पॉइंट आपको और भी बताऊंगा यहां, क्या सुनिए। देखो ये जो आंध्र प्रदेश है ना, ये भाषा के आधार पर भारत का पहला राज्य बना था। भाषा के आधार पर, भाषा के आधार पर बना प्रथम राज्य, ठीक है, भाषा के आधार पर बना प्रथम राज्य कब बन गया था? 1953 में। उन्नीस सौ तिरपन में तेलुगु भाषा के लिए बना पहला राज्य था आंध्र प्रदेश, ठीक है। और अभी आंध्र प्रदेश से भी एक, आंध्र प्रदेश से भी एक राज्य अलग हो गया, वो कौन सा हो गया? आंध्र प्रदेश से भी एक राज्य अलग बन गया, वो कौन सा राज्य बना? वो बना बेटा तेलंगाना। कौन सा बना? तेलंगाना। ये तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ। कब हुआ? दो जून, दो जून 2014 में। तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना था बेटा 2 जून 2014 में, ठीक है, उनतीसवां राज्य था ये। लेकिन अभी आप 29 राज्य मत कर देना, अभी भारत में 28 राज्य हैं, ओके। जो क्यों अभी 28 क्यों हो गए? क्योंकि जम्मू कश्मीर जो राज्य था अब वो राज्य ना होकर एक यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है। और जम्मू कश्मीर के भी दो टुकड़े हो गए, एक जम्मू कश्मीर और एक लद्दाख, दोनों के दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। अभी हमारे केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या भी 8 हो गई है, ओके, ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं, ओडिसी। ये जो आपको ओडिसी दिख रहा है, ओडिसी जो क्लासिकल डांस है बेटा उड़ीसा का है। कहां का है ये? ये उड़ीसा का। मैं इनको थोड़ा सा साफ कर दूं, देखिए आप इनको नोट कर लीजिए, साथ साथ इनको नोट करते हुए चलना है। स्टैटिक पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं हर एक स्टेट का, काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है। तो ओडिसी जो क्लासिकल डांस है बेटा ये कहां का है? ये उड़ीसा का है। मैं यहां पे नोट कर दूं साथ साथ, ये ओडिशा का क्लासिकल डांस है, उड़ीसा का है ना। इसके जो कलाकार हैं वो हैं संयुक्त पाणिग्रही, सोनल मानसिंह, सोनल मानसिंह, किरण सहगल, माधवी मुदगल, काली चरण पटनायक। यहां पर काली चरण पटनायक वेरी इंपॉर्टेंट करना, और यहां पर पाणिग्रही, पाणिग्रही इंपॉर्टेंट कर लेना, पाणिग्रही, ओके। ये दो इसमें काफी इंपॉर्टेंट है, ओडिसी के कलाकार हैं ये, ठीक है, इनको आपको जरूर याद कर लेना है, ठीक है। ओडिशा के बारे में मैं आपको टेम्पल्स यहां पर बता दूं, ओडिशा के मैं आपको टेम्पल जरूर बताऊंगा क्योंकि यहां के टेम्पल्स वर्ल्ड फेमस है, सिर्फ इंडिया में ही नहीं, वर्ल्ड फेमस। ध्यान से सुनना, ओडिशा के मैं टेम्पल यहां पर आपको बता रहा हूं, ओडिशा में टेम्पल्स, ठीक है। तो ओडिशा में टेम्पल एक तो कौन सा बेटा? जगन्नाथ, जगन्नाथ टेम्पल, ओके। दूसरा देखो, जगन्नाथ जो टेम्पल है ना वो पुरी में है, इसलिए उसको पूरा नाम बोलते हैं जगन्नाथपुरी। पुरी वहां पर जगह है। ये जगन्नाथ मंदिर बेटा तीन हैं, एक श्री कृष्ण भगवान का, एक उनके बड़े भाई बलराम जी का, एक उनकी बहन सुभद्रा का, ठीक है।
उड़ीसा की भाषा कौन सी है? ओडिसी। उड़ीसा की भाषा कौन सी बेटा? ओडिसी। उड़िया वहां पर, सुनिए, ओडिसी तो वहां पर क्या है, ये तो यहां पर डांस है, सुनिए, उड़ीसा में डांस कौन सा? ओडिसी। उड़िया वहां की भाषा है, सॉरी, उड़िया वहां की भाषा है। ओके, उड़ीसा के अंदर जगन्नाथपुरी टेम्पल है और उड़ीसा के अंदर ही बेटा कोणार्क मंदिर भी है। कौन सा मंदिर है? कोणार्क, सन टेम्पल है ये। और तीसरा यहां पर है लिंगराज मंदिर, लिंगराज मंदिर है बेटा यहां पर तीसरा। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। उड़ीसा के अंदर भारत का सबसे लंबा डैम बना है हीराकुंड, हीराकुंड डैम। हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है। किस नदी पर है? महानदी पर है। महानदी उड़ीसा की सबसे लंबी नदी, भारत की नहीं, उड़ीसा की सबसे लंबी नदी है महानदी, जिस नदी के ऊपर भारत का सबसे लंबा डैम बना है Hirakud, is the longest dam on Mahanadi river in Orissa. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आ गया कथकली। ये कथकली डांस है बेटा। कथकली के बारे में आप लोगों ने खूब सारा सुना है, दिल्ली पुलिस में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। कथकली डांस के जो डांसर हैं वो हैं वल्लतोल नारायण मेनन, उदय शंकर, कृष्णा नायर, शांता राव, आनंद शिवरामन। तो इंपॉर्टेंट कौन सा बेटा सुनिए, ये जो नारायण मेनन है ना, ये इंपॉर्टेंट है, यानी वल्लतोल नारायण मेनन, ये जो नारायण मेनन है ये इंपॉर्टेंट है। ओके, और दूसरा इंपॉर्टेंट यहां पर है शांताराव, और तीसरा इंपॉर्टेंट है आनंद शिवरामन, आनंद शिवरामन ये इंपॉर्टेंट है। ओके, कथकली। अब कथकली ये कहां का डांस होता है भाई? कथकली डांस है केरल का। कथकली डांस कहां का है? केरल का है। ठीक है, ये क्लासिकल डांस है कथकली, कहां का है? केरल का है। अब इसके बारे में सुनिए, केरल के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताऊं। केरल के अंदर बेटा जो टेम्पल है, मैं सबसे पहले क्लासिकल डांस के बाद में यहां पर टेम्पल्स की बात मैं जरूर करूंगा, क्योंकि स्टैटिक जीके में टेम्पल्स खूब सारे पेपर में आ रहे हैं आजकल। तो यहां पर श्री पद्मनाभ टेम्पल है बेटा, श्री पद्मनाभ, श्री पद्मनाभ टेम्पल, ओके, विष्णु भगवान का टेम्पल है। दूसरा यहीं पर सबरीमाला, सबरीमाला मंदिर है। ठीक है, ये Shri Padmanabha temple richest temple है भाई भारत का, भारत का सबसे अमीर मंदिर है Shri Padmanabha temple. D triple S B में ये क्वेश्चन 2014 में पूछा गया था। उस समय ये क्वेश्चन करंट में था बेटा, क्योंकि उस समय ये जो मंदिर है, इस मंदिर के जो दरवाजे हैं, तहखाने हैं, उनको खोला जा रहा था, जहां पर सोना मिला है भर भर के। ओके, तो उस समय चर्चा में था ये सबसे अमीर मंदिर, इसको घोषित किया गया था उस समय। तो भारत का सबसे अमीर मंदिर श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर, विष्णु भगवान का।
दूसरा यहीं पर सबरीमाला मंदिर है बेटा। सबरीमाला वो मंदिर है जिसपे लेडीज ने बोला भी हम भी जाएँगी अंदर, जिसपे कार्रवाई की गई थी सुप्रीम कोर्ट या और अन्य जो वहां के कोर्ट हैं, उन्होंने बोला था भाई लेडीज को भी जाने दिया जाए, लेकिन उनको नहीं जाने दिया गया फिर भी वहां, है ना, क्योंकि सबरीमाला एक कोई भगवान नहीं है, सबरीमाला एक ब्रह्मचर्य महर्षि का एक मंदिर है जो कि ब्रह्मचारी थे, है ना, इसलिए वहां पर लेडीज की मनाही की गई थी। तब जाके लेडीज को समझाया गया भाई ये भगवान का मंदिर नहीं है, ये एक ब्रह्मचारी पुरुष का मंदिर है, है ना। तब जाके कुछ तो समझे लेकिन कुछ फिर भी नहीं समझे, लेकिन उनको जाने नहीं दिया गया फिर भी। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखो केरल में ये दो तो है मंदिर बेटा, कथकली और मोहिनीअट्टम केरल के अंदर डांस है। केरला के अंदर बेटा, और मैं आपको बताऊं, केरला के अंदर दक्षिण भारत की सबसे ऊंची पर्वतीय चोटी है। मैं आपको यहां पर कुछ माउंटेन आपको जरूर बताऊंगा, सुनिए बेटा। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है Anamudi, highest mountain peak of South India Anamudi. सबसे ऊंची चोटी दक्षिण भारत के अंदर कौन सी है? अन्नमुदी। यहीं पर मसाले की पहाड़ियां कौन सी है भाई? कार्डामम। कार्डामम, इसको इलायची की पहाड़ी बोलते हैं हिंदी में, इसलिए ये मसाले की पहाड़ी बोली जाती है। भारत में मसालों की पहाड़ियां कार्डामम है। ये क्वेश्चन सीएचएसएल में पूछा गया था लास्ट टाइम। मसाले की पहाड़ी कौन सी? कार्डामम। सबसे ऊंची पहाड़ी कौन सी साउथ इंडिया में? अन्नामुदी। ये केरल के अंदर है बेटा, ध्यान रहेगा आप लोगों को। केरल के अंदर ही, केरल ही वो राज्य है जिसमें सबसे ज्यादा साक्षरता दर है, लिटरेसी रेट सबसे ज्यादा केरला की है, सेक्स रेशो सबसे ज्यादा केरला के अंदर, यानी लिंगानुपात हजार लड़कों पर एक हजार चौरासी लड़कियां हैं, यानी 84 गर्ल्स की संख्या ज्यादा है केरला के अंदर। ओके, तो ये है केरला के क्वेश्चंस। केरला ही वो राज्य है जहां पर एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं भारत के अंदर। ओके, और केरला ही वो राज्य है जहां पर सबसे पहले, सबसे पहली मानसून की जो रेनफॉल होती है वो केरल राज्य के अंदर होती है और मालाबार कोस्ट लाइन पर होती है। ओके, और केरल के अंदर ही पेरियार नदी है। पेरियार नदी में सन 2018 में बहुत ही ज्यादा फ्लड यानी बाढ़ आई थी। ठीक है, पेरियार के नाम से नेशनल पार्क है, पेरियार के नाम से वहां पर लेक भी है और पेरियार वहां पर एक नदी भी है। ठीक है, ध्यान रहेगा, पराम्बिकुलम और पेरियार नेशनल पार्क है केरला के अंदर। ओके, केरला ही वो राज्य है जहां पर first European person Vasco da Gama जब भारत आए थे इन 1498। वास्को डी गामा कहां से आए थे? पुर्तगाल से आए थे। पुर्तगाली बेटा वो यूरोपियन हैं जो भारत में सबसे पहले आए और भारत से सबसे बाद में गए। ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में आता है, आपसे पूछ सकता है कि ऐसा कौन सा यूरोपियन या ऐसे कौन से यूरोपीय पर्सन थे, कौन से यूरोपीय कंट्री थी वो जो भारत में सबसे पहले आई और सबसे बाद में गई? तो सबसे पहले आए थे बेटा पुर्तगाली, और सबसे बाद में भी भारत की आजादी के भी 14 साल बाद में गए हैं पुर्तगाली, यानी 1961 में गोवा को छोड़कर तब भागे थे पुर्तगाली, है ना, उन पर जब कार्रवाई की गई भारत की सरकार के द्वारा इन 1961, तब यहां से पुर्तगाली गए हैं। आए कब थे? चौदह सौ अट्ठानवे, 1498 में वास्को डी गामा के साथ में। ओके, चलो ये थे केरला के क्वेश्चंस। अब करते हैं कथक के बारे में। कथक देखो बेटा, कथक में जो कलाकार हैं वो है बिरजू महाराज, बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट है। लच्छू महाराज, देखो महाराज के नाम से अगर क्वेश्चन आएगा ना बेटा तो ये कथक के आपको कर देने हैं, है ना। कथक जो कि उत्तर प्रदेश का डांस है, मैं लिख देता हूं बेटा ये कहां का डांस है, उत्तर प्रदेश का, यूपी का डांस है कथक। कथक कली केरला का, लेकिन कथक उत्तर प्रदेश का, ये ध्यान रखना है आपको। ओके, बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सुखदेव महाराज, देखो ये सारे महाराज के नाम से हैं। तो महाराज का अगर आप जहां भी देखो सीधा आंख बंद करके कथक लगाना है। सितारा देवी, चंद्रलेखा, अच्छन महाराज, ये महाराज आपको जरूर लगा देना है। यहां पर एक हमारी जो अभिनेत्री है उसका नाम आया था कि कथक की जो नृत्यांगना है वो थी कौन? माधुरी, माधुरी दीक्षित। माधुरी दीक्षित का एक क्वेश्चन आया था। माधुरी दीक्षित कथक की नृत्यांगना रही हैं, कलाकार रही हैं। ओके, तो बेटा उत्तर प्रदेश की बात आई है तो उत्तर प्रदेश में मैं कुछ आपको पॉइंट्स हम आपको बता दूं, सुनिए। उत्तर प्रदेश में सीएम सबको मालूम है, योगी जी हैं, है ना। उत्तर प्रदेश में बेटा एक ऐसी नदी है जो किसी झील से आती है और गंगा में आकर मिल जाती है, तो वो नदी कौन सी बेटा? वो है गोमती। वो कौन सी नदी है? गोमती, है ना। गोमती नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर बसा है लखनऊ, लखनऊ, है ना। गोमती नदी फुलहर झील से निकलती बेटा, फुलहर, फुलहर झील है ये, फुलहर झील से निकलती, पीलीभीत से फुलहर झील से गोमती नदी निकलती है और गंगा नदी में आकर मिल जाती है गोमती, ठीक है, गाजीपुर में। ओके, लखनऊ इसके किनारे सबसे बड़ा शहर है। उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत सारी नदियां आती हैं बेटा जो गंगा नदी में मिल जाती हैं। बहुत सारी नदियां उत्तर प्रदेश में बहती हैं जो गंगा में मिल जाती हैं, ध्यान से सुन लेना, जिसमें से यमुना भी है, है ना, रामगंगा भी है, गोमती भी है, इस टाइप की नदियां, बड़ी बड़ी नदियां, ठीक है। उत्तर प्रदेश के अंदर यहां पर बहुत बड़ी मानव निर्मित झील है, मैन मेड लेक, कौन सी? तो वो है गोविंद वल्लभ पंत, गोविंद वल्लभ पंत। इसको भारत की सबसे बड़ी झील का दर्जा भी प्राप्त है, मैन मेड लेक का, ठीक है। कई स्थान पर गोविंद सागर झील भी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील बताई जाती है और कई साइट्स पर इसका भी नाम है, गोविंद वल्लभ पंत, उत्तर प्रदेश की, ठीक है। तो ये थे बेटा उत्तर प्रदेश के पॉइंट। उत्तर प्रदेश में नेशनल पार्क भी मैं एक बार बता दूँ आपको, सुनिए। उत्तर प्रदेश में नेशनल पार्क हैं चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा और दुधवा। चंद्रप्रभा और दुधवा ये नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश के अंदर, सबको आपको नोट कर लेना है, ओके। तो, तो आगे बढ़ते हैं मणिपुर पे, जाते हैं मणिपुरी। मणिपुरी डांस बेटा मणिपुर का, कहाँ का है मणिपुरी डांस? मणिपुरी डांस है मणिपुर का, ओके, क्लासिकल डांस है। और मणिपुर की बात आई तो बेटा मणिपुर में तो अभी करंट में, अभी रिसेंटली तीन चार महीने पहले बहुत ही भयानक दंगे फैले हुए थे, है ना। वो दंगे क्यों फैले थे मैं उनका भी यहाँ पे जिक्र आपके सामने जरूर रखूँगा, सुनिए। मणिपुर का डांस है, क्लासिकल डांस है बेटा मणिपुरी, ठीक है। मणिपुर के अंदर बेटा यहाँ पर जनजातियाँ हैं, यानी ट्राइब हैं। ट्राइब बोले तो जनजाति कौन सी, एक तो मैतेई, ठीक है, मैतेई यहाँ पर बहुल संख्यक हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पर कुकी और एक है यहाँ पर नागा। इनके बीच में, इनके बीच में बेटा रिजर्वेशन को लेकर संघर्ष हुआ था। मैतेई की संख्या ज्यादा है, कुकी और नागा यहाँ पर कम है, है ना। मैतेई की संख्या ज्यादा, कुकी नागा की संख्या कम, और इनको रिजर्वेशन प्राप्त है, दोनों को, इसको नहीं है। और इसीलिए यहाँ पर दोनों में संघर्ष हुआ और खूनी लड़ाई, खूनी संघर्ष था ये। बहुत ज्यादा आदमियों की जान गई थी मणिपुर के अंदर। इन ट्राइब्स के बीच में, इन जनजातियों के बीच में ही ये, ये लड़ाई झगड़ा हो रखा था। और आज भी वहाँ पर जो सिचुएशन है वो कंट्रोल में अभी तो है, लेकिन कभी भी वहाँ पर आग भड़क सकती है, ठीक है, ओके। मणिपुर के अंदर बेटा, मणिपुर के अंदर मैं आपको झील बताऊँ, मणिपुर के अंदर एक झील है जिसका नाम है लोकटक। कौन सी झील है? लोकटक झील है, है ना। इसी झील का पानी यहाँ पर एक नेशनल पार्क है जिसको बोलते हैं केई बुल लाम झाओ, केई बुल लाम झाओ नेशनल पार्क। मैं इसको हिंदी में भी नोट कर देता हूं, सुनिए, केई बुल लाम झाओ, ये नेशनल पार्क है केई बुल लाम झाओ, केई बुल लाम झाओ नेशनल पार्क है। इसको बोलते हैं फ्लैटिंग फ्लोटिंग नेशनल पार्क, है ना। इंडियाज फ्लोटिंग नेशनल पार्क, Bharat का तैरता हुआ नेशनल पार्क किसको बोलते हैं? केई बुल लाम झाओ को बोलते हैं, क्योंकि इसके अराउंड लोकटक नदी का पानी है, ठीक है। एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया कि भारत के अंदर डांसिंग डियर कहां मिलता है, तो डांसिंग डियर यानी नृत्य करता हुआ जो हिरण है वो केई बुल लामजाओ नेशनल पार्क में आपको मिलेगा। यहीं पर लोकटक झील है, मणिपुरी यहां का क्लासिकल डांस है। यहां पर मैतेई, कुकी, नागा ये तीन जनजाति क्षेत्र हैं जहां पर झड़प हुई थी, आंध्र यहां पर दंगे फैले हुए थे, ठीक है।
चलो अगला नोट करते हैं। अगला कौन सा है आपके सामने? मोहिनी अट्टम। मोहिनी अट्टम कहाँ का बेटा? मोहिनी अट्टम मैंने आपको अभी बताया था कि मोहिनी अट्टम भी कहाँ का? केरल का है। ओके, सुनिए, मणिपुरी के जो कलाकार हैं वो सुन लीजिए एक बार। गुरु अमली सिंह, आत्मबल, आत्मब सिंह, नल कुमार सिंह, झावेरी बहने, चारू माथुर। सुनिए, एक तो ये चारू माथुर इंपोर्टेंट है, झावेरी बहने बहुत इंपोर्टेंट है, इंपोर्टेंट सुन लीजिए, झावेरी बहने, चारू माथुर बहुत इंपॉर्टेंट है, और गुरु अमली सिंह, ये तीन इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिए हैं, सबको आप इंपॉर्टेंट लगा के इनको अलग से नोट कीजिएगा। ओके, मोहिनीअट्टम कहाँ का है? केरल का है। कल्याणी अम्मा इंपॉर्टेंट लगाइए, कल्याणी अम्मा, भारती शिवाजी, रागिनी देवी, हेमा मालिनी, श्रीदेवी, शांताराव। तो बेटा ये जो हमारी अभिनेत्री हैं इनको जरूर आप नोट कीजिएगा, हेमा मालिनी, श्रीदेवी, ये मोहिनीअट्टम की ये जो कलाकारा रही हैं, ठीक है। शांताराव कर लेना, कल्याणी अम्मा कर लेना, ये इंपॉर्टेंट इसमें आप लगा लेना। केरल के बारे में मैं बेटा स्टैटिक पॉइंट आपको मैं बता चुका हूं, ठीक है, ये सारी चीजें मैं बता दी है, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही, अगली क्लास में मिलते हैं। करंट की अगली क्लास आपके सामने होगी। मैंने जैसे कि आपको प्रॉमिस किया था, एक दिन मैं क्लास लेके आऊंगा बेटा अपनी स्टैटिक जीके की, और अगले दिन जो क्लास होगी वो करंट अफेयर की होगी। दो दिन की इकट्ठी करंट मैं आपको कराता हूं, ठीक है। इससे कोई भी दिन आपका ऐसा नहीं बचेगा जिसका करंट अफेयर आपके सामने ना हो, ठीक है। बहुत ही जल्दी नेक्स्ट क्लास में आपको देता हूं। Thank you very much. और क्लासेस को लाइक करते हुए जरूर चलिए बेटा, ओके। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you very much.